जिले के 16 परिक्षा केंद्रों पर हुई कड़ी निगरानी में परिक्षा यूपी के रामपुर में आज जिले के 16 परिक्षा केंद्रों पर हुई शिक्षक पात्रता परिक्षा कड़ी निगरानी में की गई परिक्षा रामपुर जिले के 16 परिक्षा केंद्रों पर शिक्षक पात्रता परिक्षा होगी दो पोलियों में होने वाली इस परिक्षा में 11,000 परिक्षार्थी शामिल हुए जिसमें पहली पाली में 16 एवं दूसरी पाली के लिए 8 परिक्षा केंद्रों केंद्र निर्धारित किये गए हैं शेश सभी परिक्षा केंद्र शहरी चेत्र में शामिल हैं पहली पाली में 7,646 एवन दूसरी पाली में 3,926 अभ्यर थी परिक्षा सफल रही और अधिकारियों की निगरानी में की गई अंदर किलासरोम में एकजाम के लिए जो बच्चे जा रहे हैं उनने घड़ी ले जाने की परवीशन नहीं थी और किलासरोम में घड़ी का होना बहुत ही digging भड़ division गारी लेके जाने जो जी बढ़ आए भड़ी की बहुत ज़रूरी तो आपको बताई आपको नेके पारे ताइम से जो है उसमें क्या पता लगेगा अगर धरी हो तो कम से कम देखे तो regarder हो समेज़ यह पर्ट किए यूपेट ए प्राइमरी लेवल किएसा पीपड़िए बहुत अछा पीपड़िए अच्छी की законч